एक जंगल में पिता और पुत्र दो चिड़िया रहते थे। पिता का नाम भोलू और बेटे का नाम शिवा था। शिवा हर समय अपने पिताजी को तंग करता था। ऐसा एक भी दिन नहीं गुजरा जब उसने किसी ना किसी बहाने से अपने पिताजी को तंग ना किया हो। आज भी वह कुछ ऐसा ही करने वाला था।
पापा मुझे भूख लगा है, जाइए मेरे लिए आम लेकर आइए, मुझे आम खाने का मन कर रहा है।
ठीक है बेटा, मैं जा रहा हूँ, लेकिन आज कुछ भी शरारत मत करना, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
हाँ हाँ ठीक है पापा, आप जाइए, मैं कोई शरारत नहीं करूँगा।
भोलू चिड़िया अपने बेटा सोनू के लिए आम के तलाश में जंगल की ओर चला जाता है। थोड़ी देर इधर उधर घूमने के बाद उसे आम मिल जाता है और वह आम लेकर अपने बेटे के पास वापस आ जाता है। लो बेटा, मैं तुम्हारे लिए एक सुंदर सा आम लेकर आ गया।
यह आपको सुंदर आम दिख रहा है, मुझे तो यह सड़ा हुआ दिख रहा है, मैं नहीं खाऊंगा इसे। जाइए आप मेरे लिए दूसरा आम लेकर आइए।
सड़ा हुआ है, चलो ठीक है, कोई बात नहीं बेटा, मैं तुम्हारे लिए दूसरा आम लेकर आता हूँ। शिवा के पापा दूसरा आम लेने के लिए दोबारा जंगल में चले जाते हैं और फिर उसी पेड़ से दूसरा आम लेकर वापस शिवा के पास आ जाते हैं। यह लो, अब तो ठीक है ना, अब सड़ा तो नहीं है ना, देख लो अच्छे से।
अब मैं आम नहीं खाऊंगा, मेरा मन नहीं है आम खाने को, आप मेरे लिए कुछ और लेकर आइए।
शिवा के मुंह से इतना सुनते ही भोलू को बहुत तेज गुस्सा आ जाता है और वह शिवा की डंडे से पिटाई करने लगता है।
अरे पापा छोड़ दो मुझे प्लीज, आज के बाद मैं ऐसा नहीं करूंगा, प्लीज पापा मुझे छोड़ दो।
मैंने तुम्हें कितनी बार कहा था ना, मुझे इतना तंग मत किया कर, मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, अब मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सकता, मुझसे ज़्यादा फरमाइश मत किया कर, तू खुद ही जंगल में जाया कर खाना ढूंढने।
पापा मुझे माफ़ कर दो, आज के बाद मैं आपको कभी भी तंग नहीं करूंगा।
बेटा मुझे भी माफ़ कर दे, मैंने तुझे कुछ ज़्यादा ही मार दिया, लेकिन तुझे भी समझना चाहिए था कि अब तू कितना बड़ा हो चुका है, अपने लिए खुद भी तो खाना ढूंढ सकता है।
हाँ पापा मैं समझ गया हूँ, आज से आप घर पर रहेंगे और मैं आपके लिए और अपने लिए खुद खाना ढूंढने जाऊंगा।
इस तरह से भोलू अपने बेटा शिवा को सीख देता है कि हमें कभी भी अपने से बड़ों को तंग नहीं करना चाहिए और सही समय पर अपनी जिम्मेदारी निभाना चाहिए।